हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को परिमेय संख्याओं को आरोही एवं अवरोही क्रम में कैसे लिखा जाता है, इन सभी क्वेश्चनों को यहाँ पे हम सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, आपके सामने ये आरोही क्रम, आरोही क्रम का अर्थ होता है बढ़ते क्रम, यानी भिन्न जो परिमेय संख्या दी होती है उसे हमें बढ़ते क्रम में लिखना है। तो फ्रेंड्स, ये आपके सामने क्वेश्चन दिया है। यहाँ पे देखिए आप कि दो upon four comma three upon two comma five upon eight comma one upon sixteen, ये आपके सामने क्वेश्चन दिया है। फ्रेंड्स, आपको आरोही क्रम या अवरोही क्रम या भिन्न का सवाल लगाते समय आपको बस ध्यान ये देना होता है कि जो हर संख्या दी होती है, जैसे यहाँ पे हर चार है, दो है, आठ है, सोलह है, इसको पहले आपको समान करना होता है। समान करने का तात्पर्य है कि इसका क्या करेंगे कि लघुत्तम समापवर्तक अर्थात एल सी एम निकालेंगे। यहाँ पर क्या करेंगे, चार, दो, आठ और सोलह का लघुत्तम समापवर्तक निकालिए। देखिए यहाँ पे निकाल के बताते हैं, जैसे चार है, दो है, आठ है, सोलह, इसका लघुत्तम समापवर्तक आप निकालिए। देखिए पहले दो से कटाइए, दो दूना के चार होगा, दो एक दो, दो चौको आठ, दो आठ है सोलह। फिर इसे दो से कटाइए, देखिए दो एक एम दो, एक हो जाएगा, दो दूना के चार, दो चौको आठ, फिर पुनः दो से, दो एक एम दो, दो दूना के चार, पुनः दो से, देखिए एल सी एम इसका निकालिए तो आपका एल सी एम इसका आ गया। देखिए कितना बार है, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, तो एल सी एम आपका आया दो दूना के चार, चार दूना के आठ, आठ दूना के सोलह। एल सी एम कितना आया फ्रेंड्स, सोलह। तो यहाँ पे आप इसको ऐसे खींचिए और यहाँ पे आप सोलह लिख लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए अब इस हर का भाग इसमें देते हैं, जितना आएगा उसके अंश में गुणा करते हैं। चार का भाग सोलह में दीजिए, कितना आया, चार चौक को सोलह, चार आया, चार का गुणा आठ, दो में करिए, चार दूना के आठ, कामा है तो कामा दीजिए। देखिए दो का भाग सोलह में दीजिए, दो आठ है सोलह, आठ आया, आठ त्रिके चौबीस हो गया, कामा, आठ का भाग दीजिए, आठ दूना के सोलह, दो आया, दो गुणा पाँच में कीजिए, दो पाँच दस, कामा है तो कामा दीजिए। सोलह का भाग सोलह में दीजिए, एक आएगा, एक का गुणा एक में करेंगे तो एक होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसे क्या करेंगे हम कि इसे आरोही क्रम यानी बढ़ते क्रम में लिखेंगे। तो सबसे छोटा संख्या पहले लिखिए, देखिए एक है तो एक को पहले लिखिए, एक के बाद कितना आएगा, आठ आएगा, आठ को लिखिए, आठ के बाद दस आएगा, दस को लिखिए, दस के बाद चौबीस आएगा, चौबीस को लिखिए, अपान लिखिए। ठीक है, सोलह हो जाएगा। ठीक है, देखिए अब एक आया, एक वाली संख्या कहाँ पे है, देखिए इसके सीधे में जो पड़ेगा, देखिए एक किसका लिखा है, वन अपान सोलह, तो यहाँ पे आप लिखेंगे वन अपान सोलह। ठीक है, फिर इसके बाद कामा दीजिए, आठ, देखिए आठ कहाँ पे, इसके सीधे में आठ है, देखिए यहाँ पे आठ है ना, तो आठ कितना है, दो बटा के चार है, यहाँ पे दो बटा के चार लिखिए, कामा है तो कामा लिखिए, एक आठ लिखिए, दस, दस देखिए यहाँ पे कहाँ पे दस, ये दस इसके सामने है तो दस कितना होगा, पाँच बटा के आठ होगा, कामा है तो कामा दीजिए। चौबीस, चौबीस देखिए कहाँ पे, यहाँ पे चौबीस यानी कि इसके नीचे लिखा गया है तो तीन अपन टू है, तो यहाँ चौबीस के जगह पे तीन अपन टू लिखेंगे। ये जो हो गया एक बटा के सोलह, दो बटा के चार, पाँच बटा के आठ और ये तीन बटा के दो, ये हो गया आपका अवरोही मतलब आरोही क्रम, आरोही मतलब बढ़ते क्रम, ये आपका आरोही क्रम, आरोही क्रम अर्थात ये हो गया आपका बढ़ते क्रम, यानी कि परिमेय संख्या दिया होता है उसे हम आरोही क्रम में इस तरीका से लिखते हैं फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, अवरोही क्रम कि कोई भिन्न की संख्या अर्थात परिमेय संख्या दिया है उसे हम अवरोही क्रम में कैसे लिख सकते हैं। देखिए आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवरोही क्रम, इसे हम किस तरीका से अवरोही क्रम में लिख सकते हैं। अवरोही क्रम का अर्थ होता है घटते क्रम, यानी कि बड़ी संख्या पहले, उसके बाद छोटी, उसके बाद छोटी, उससे छोटा लिखा जाता है। देखिए यहाँ पे भी इसके हर को देखिए, हर तीन है, छः है, नौ है, अट्ठारह, यानी कि हर क्या है, अलग अलग है, तो इसके हर को बराबर कीजिए, यानी कि बराबर करने का तात्पर्य है कि इसका एल सी एम निकालिए, तीन, छः, नौ और अट्ठारह, ठीक है, एल सी एम निकाल लीजिए। पहले इसको दो से कटाइए, तीन उतर जाएगा, दो तीन छः होगा, नौ होगा, दो नौ अट्ठारह। अब कैसे कटेगा, तीन से, तीन के तीन, तीन के तीन, तितली के नौ, तितली के नौ। अब पुनः तीन से कटाइए, एक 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 आ जाएगा। एल सी एम कितना आ गया, यहाँ पे लिखिए दो गुणे तीन गुणे तीन, कितना आ गया, दो तीन छः, छत्तीस अट्ठारह। एल सी एम कितना आया फ्रेंड्स, अट्ठारह। यहाँ पे पुनः ऐसे पाई खींचिए और यहाँ पे अट्ठारह लिख दीजिए, ठीक है। अब क्या करते हैं, इस हर का भाग अट्ठारह में देंगे। देखिए तीन का भाग अट्ठारह में भाग देंगे, तीन छः अट्ठारह, छः आया, छः का गुणा इसके अंश में करते हैं, तो एक में करेंगे छः के में छः होगा, छः का भाग अट्ठारह में देंगे कितना आएगा, छत्तीस अट्ठारह, तीन आया, तीन का गुणा तीन में करेंगे तितली के नौ होगा, कामा है तो कामा दीजिए। दो का भाग अट्ठारह में देंगे कितना, दो नौ अट्ठारह, अरे सॉरी दोस्तों नौ का भाग अट्ठारह में देंगे कितना आएगा, नौ दूना के अट्ठारह, दो का गुणा दो में करेंगे दो दूना के चार होगा। अट्ठारह का भाग अट्ठारह में देंगे एक आएगा, एक का गुणा चार में करेंगे चार आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे आपका ये हो गया, देखिए नौ दूना का अट्ठारह, दो दूना का चार, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करते हैं कि इसको क्या है कि अवरोही क्रम यानी घटते क्रम, यानी कि बड़ी संख्या पहले लिखिए, नौ लिखिए पहले, देखिए नौ से छोटा क्या है, छः है। अब इन दोनों चार में चार चार तो बराबर, इन दोनों में से कोई भी एक संख्या पहले लिख सकते हैं, चार लिख लीजिए, चार लिखिए, इसमें कोई अंतर नहीं है, बटा के अट्ठारह कर लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, कि यहाँ पे देखिए कि यहाँ नौ कहाँ पे लिखा है, नौ ये लिखा है चौथे नंबर पे, दूसरे नंबर पे, तो दूसरे नंबर पे ये परिमेय संख्या ये है, तो परिमेय संख्या ये तीन बटा के छः लिखेंगे, ठीक। और इससे छोटा कौन सा, छः, देखिए नौ से छोटा छः है, छः चौथे नंबर पे, देखिए पहले नंबर पे छः है, यानी कि ये एक बटा के तीन, तो एक बटा के तीन लिखेंगे, कमा दीजिए, ठीक है। इससे छोटा चार, देखिए चार चार दोनों आपस में बराबर, कोई या इसको ले लीजिए, इसको दोनों आपस में बराबर, तो कोई संख्या ले सकते हैं, तो इसी को ले ले रहे हैं, तो दो बटा के चार लिख लेंगे, ये चार बटा के अट्ठारह, तो चार बटा के अट्ठारह ले लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। इस तरीका से हम किसी भी परिमेय संख्या को अवरोही क्रम में भी लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीका से हम सिंपल तरीका से आरोही एवं अवरोही क्रम निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.